Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम भारत के प्रमुख फेयर और फेस्टिवल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम टॉप थर्टी एमसीक्यू के through important fair and festival को डिटेलिंग में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके एग्जाम का पार्ट बनते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। सरहुल पर्व, इसका संबंध भारत के किस राज्य से है? तो सरहुल पर्व यानी कि सरहुल फेस्टिवल मनाया जाता है झारखंड राज्य में। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? रघुवर दास। और गवर्नर कौन है? द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, ओणम किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो ओणम है केरल का प्रमुख त्यौहार। और इसमें होता क्या है? जो ओणम फेस्टिवल होता है इसमें पेड़ों की यानी कि प्रकृति की पूजा की जाती है और आदिवासी लोगों का ऐसा मानना है कि इस त्यौहार को मनाने के बाद ही नए फसल का उपयोग कर सकते हैं। यह फेस्टिवल रिलेटेड है केरल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो यह प्रमुख त्यौहार है तमिलनाडु का। और कब मनाया जाता है? तो पोंगल फेस्टिवल जनवरी के समय तमिल हिंदुओं के द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोगाली बिहू यह किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो यह है असम का प्रमुख त्यौहार। और यह क्यों मनाया जाता है, यानी कि इसका संबंध किससे है? तो भोगाली बिहू इस फेस्टिवल का संबंध है फसल काटने से। और एक है रंगोली बिहू, तो रंगोली बिहू और भोगाली बिहू यह दोनों ही असम राज्य से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैसाखी किस राज्य में मनाने जाने वाला प्रमुख त्यौहार है? तो यह मनाया जाता है पंजाब में। और वैसाखी जो कि सिखों का एक प्रमुख त्यौहार है, और यह क्यों मनाया जाता है? तो खालसा पंथ की स्थापना जो हुई थी उसी की याद में यह फेस्टिवल मनाया जाता है। और खालसा पंथ की स्थापना की किसने थी? गुरु गोविंद सिंह जी ने। कब की थी? 1699 में। और कहाँ की थी? तो आनंदपुर साहिब में गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी और इसी की याद में मनाया जाता है बैसाखी फेस्टिवल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुड़ी पर्व या कई जगह इसे गुड़ी पड़वा भी कहा जाता है, तो यह किस राज्य में मनाया जाता है? यह मनाया जाता है महाराष्ट्र राज्य में और इसे मराठियों का नया साल भी कहा जाता है। मराठियों का नया साल गुड़ी पड़वा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोसांग उत्सव यह कहाँ मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है सिक्किम राज्य में। और यह कब मनाया जाता है? तो यह हर साल दिसंबर माह में मनाया जाता है और यह सिक्किम राज्य के लोगों का नया साल है। अभी मैंने कहा गुड़ी पड़वा जो कि मराठियों का नया साल है और लोसांग उत्सव यह सिक्किम में जो निवास करते हैं उन लोगों का नया साल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लठमार होली यह कहाँ खेली जाती है? तो यह खेली जाती है बरसाना मथुरा में। यह आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रथ यात्रा उत्सव कहाँ मनाया जाता है? और यह मनाया जाता है पूरी ओडिशा में। ओडिशा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। और अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर और लिंगराज मंदिर दोनों ही स्थित है ओडिशा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवरोज का त्यौहार किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है पारसियों से, और इसे पारसियों का न्यू ईयर भी कहते हैं नवरोज। और अभी मैंने आपको बताया है गुड़ी पड़वा, यह मराठियों का न्यू ईयर है और पारसियों का न्यू ईयर है नवरोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बिहार का अद्वितीय त्यौहार क्या है? तो यह है छठ पूजा। और अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि छठ पूजा में किसकी पूजा की जाती है? तो इसमें सूर्य देवता की पूजा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव का प्रचलन किसने शुरू किया था? शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव दोनों का ही प्रचलन शुरू किया था बाल गंगाधर तिलक ने। कहाँ किया था? महाराष्ट्र में। अक्सर पूछा जाता है कि तमाशा और लावनी यह किस राज्य के प्रमुख लोक नृत्य है? तो यह दोनों है महाराष्ट्र के प्रमुख लोक नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन के उपलक्ष्य में कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? मैंने पिछले साल एक एग्जाम दिया था, उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है ईद उल मिलाद। इसे ईद उल मिलाद उन्नबी भी कहा जाता है और यह मनाया जाता है पैगंबर हजरत मोहम्मद के जन्मदिन के उपलक्ष्य में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में मनाया जाने वाला त्यौहार है, यानी कि ईसा मसीह का जन्मदिन किस रूप में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है क्रिसमस के रूप में। क्रिसमस के रूप में इनका जन्म मनाया जाता है और ईसा मसीह के पुनर्जीवित होने की याद में मनाया जाता है ईस्टर। और गुड फ्राइडे क्यों मनाया जाता है? तो गुड फ्राइडे ईसा मसीह की शहीदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्गा पूजा त्योहार मनाया जाता है किस मास में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है भाद्र मास में या भादो मास में। और यह भी पूछा जाता है कि यह किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो यह पश्चिम बंगाल का प्रमुख त्योहार है दुर्गा पूजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघाई त्योहार निम्नलिखित में से कहाँ मनाया जाता है? तो संघाई त्योहार मनाया जाता है मणिपुर में। और यह क्यों मनाया जाता है? तो मणिपुर टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक वर्ष संघाई त्योहार मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कुंभ का मेला कहाँ लगता है? तो आप सभी जानते हैं भारत में चार जगह कुंभ का मेला लगता है, प्रयागराज, उज्जैन, नासिक और हरिद्वार। तो इसमें पूछा जा रहा है कि मध्य प्रदेश में कहाँ लगता है, तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में लगता है कुंभ का मेला और यह बारह वर्षों में एक बार आयोजित होता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, पुष्कर मेला कहाँ लगता है? तो पुष्कर मेला लगता है राजस्थान में, और राजस्थान में भी कहाँ? तो राजस्थान के अजमेर में आयोजित किया जाता है पुष्कर मेला। और यह किसके लिए फेमस है? तो पुष्कर मेला फेमस है ऊंट के व्यापार के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा मेला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कह लीजिए, यह है हरिहर क्षेत्र मेला, और इसे हम क्या कहते हैं? सोनपुर मेला, जो कि कहाँ लगता है? सोनपुर बिहार में, और यह एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी उत्सव मनाया जाता है, कहाँ पर हाथी उत्सव मनाया जाता है? यह मनाया जाता है राजस्थान में, और राजस्थान में भी कहाँ? तो राजस्थान के जयपुर में मनाया जाता है हाथी उत्सव, और जयपुर जिसे पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है और इसे भारत का पेरिस भी कहते हैं। और अभी हाल ही में जयपुर को यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्लीकट्टू नामक त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? और यह मनाया जाता है तमिलनाडु में। और तमिलनाडु से रिलेटेड एक फेस्टिवल का नाम अभी मैंने आपको बताया है, पोंगल और जल्लीकट्टू। ये दोनों फेस्टिवल के नाम आप याद रखिएगा जो कि सेलिब्रेट किया जाता है तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर वर्ष दिसंबर माह में सेलिब्रेट होने वाला हॉर्नबिल उत्सव यह किस राज्य का प्रमुख उत्सव है? तो यह है नागालैंड का प्रमुख फेस्टिवल। बात यहाँ पर नागालैंड की आई है तो यहाँ की कैपिटल क्या है? नागालैंड की राजधानी है कोहिमा, यहाँ के मुख्यमंत्री है नेफ्यू रियो और यहाँ के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। इसे मैंने आप लोगों को ट्रिक से याद कराया था, याद होगा आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार ये एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, अंतरराष्ट्रीय प्रसिद्ध सूरजकुंड क्राफ्ट मेला यह किस राज्य में लगता है? तो यह लगता है फरीदाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा त्योहार हिंदू पर्व थारू जनजाति द्वारा शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है? यानी कि ऐसा कौन सा फेस्टिवल है जो कि हम खुशी के रूप में मनाते हैं, लेकिन उसी फेस्टिवल को थारू जनजाति के लोग शोक पर्व के रूप में मनाते हैं? तो यह है दीपावली। दीपावली में हम दिया जलाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, खुशियाँ मनाते हैं, लेकिन थारू जनजाति के लोग हैं जो अपने जो मृत परिजन होते हैं उनका पुतला बनाकर उनको श्रद्धांजलि देते हैं और इस दिवस को ये शोक दिवस के रूप में मनाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको पेयर फाउंड आउट करना है जो कि सुमेलित नहीं है। बिहू असम राज्य से बिल्कुल सही है। पोंगल मनाया जाता है तमिलनाडु में, ये भी सही है। वैसाखी पंजाब में, लेकिन ओणम, ओणम आंध्र प्रदेश में नहीं मनाया जाता, तो कहाँ मनाया जाता है? ओणम सेलिब्रेट किया जाता है केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबा गरिया पूजा यह फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है त्रिपुरा राज्य में। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला। और यह वैशाख के महीने में मनाया जाता है। बाबा गरिया पूजा बिलोंग करता है त्रिपुरा राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, धार्मिक त्योहार डांडिया यह किस राज्य में उल्लास के साथ मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है गुजरात में। डांडिया आप सभी जानते हैं, गुजरात की कैपिटल क्या है? तो गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर। और गांधीनगर में कुछ समय पहले ही विश्व की पहली बैटरी चालित सिटी बस सेवा का शुभारंभ किया गया है। और यह किसका निर्वाचन क्षेत्र है? तो यह हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस त्योहार में नौका दौड़ का आयोजन किया जाता है? नौका दौड़ यानी कि इसमें बोट का कंपटीशन होता है और यह आयोजित किया जाता है ओणम फेस्टिवल में। और ओणम फेस्टिवल यह किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? केरल का। और इसी ओणम फेस्टिवल में नौका दौड़ का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आदिवासियों का प्रमुख महोत्सव आदि महोत्सव इसका आयोजन कहाँ किया गया था? यह करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है और इसका आयोजन अभी हाल ही में किया गया था जम्मू कश्मीर में। और इसका उद्घाटन किया किसने था? तो इसका उद्घाटन किया था जम्मू कश्मीर के प्रेजेंट टाइम के राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने। और आदिवासियों का प्रमुख महोत्सव आदि महोत्सव जो कि जम्मू कश्मीर से रिलेटेड है। इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, पपेटी किसका प्रमुख त्योहार है? यानी कि किस धर्म के लोग का प्रमुख त्योहार है? यह है पारसियों का प्रमुख त्योहार। और अभी मैंने आप लोगों को बताया है कि नवरोज को पारसियों का न्यू ईयर भी कहा जाता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यह थे इंडिया के फेयर एंड फेस्टिवल से related top thirty MCQ. I hope ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। और एक चीज़ मैं आप लोग बता दूं, Online Study Point की मास्टर PDF है जो 1200 प्लस करंट अफेयर की, उसकी लिंक आज क्लोज होने वाली है। आप लोगों के पास आखिरी मौका है, क्योंकि Online Study Point की तरफ से आप लोगों के लिए एक नई PDF, मंथली PDF लॉन्च होनी है, जिसकी डिमांड आप लोग बार-बार कर रहे थे, इसलिए yearly PDF Download करने का आखिरी मौका है। आज रात 12 बजे तक आप यह PDF को Download कर सकते हैं, जिसमें कि दिसंबर 2018 से लेकर के सितंबर 2019 यानी कि 7 सितंबर 2019 तक का डेटा कवर कराया गया है, उसी फॉर्मेट में जिस फॉर्मेट में आप लोगों को क्लास में पढ़ाया जाता है डिटेलिंग के साथ। तो इस मास्टर PDF को Download करना बिल्कुल मत भूलिएगा, आपके हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, thank you so much.